एलो फ्रेंड्स, आजू तमारी साथे शेर करीज एकदम नवी रीते बनतू पालकनी भाजी ना शाकनी रेसिपी तो आ शाकनी ग्रेवी अपड़े एकदम धाबा स्टाइल, मसाले दार अने क्रीमी तैयार करसू अने ग्रेवी माजेरे पालकनी भाजी एटकरीने शाक तेयार करवा माँचे, प्यारते एकदम टेस्टी बने छे तो रोटला के परोठा साथ एकदम चुक कस्ती ट्राइ करवा जेऊ, पालकनी भाजी नू शाक बना अनू शारू करी साथी पहला पालकनी भाजी नू शाक बनावा में या छो मोटी साइज ना पूडिया अने वजन माँ 500 ग्राम जेटला पालकना पान ली देला छे तो शाक माटे आरितना फ्रेश अने कुणा पान नी पसंद्गी करवी, साथे तेने सारी ते धोई लेवा, तो हवे तेने सुधार्वा माटे थोड़ा पान ने लई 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 अने छारे नी मदती तेनी नीचे रहेला आरितना ज़ाड़ा डाड़ी ना भागने कट करी लई हवे पानने बे भाग माँ डिवाइट करीने तेने लामबी स्ट्रिप माँ कट करी लई तो यापण स्ट्रिप ने मीडियम थीक राखवानी छे वधूपड़ती पतली के वधूपड़ती जाड़ी नथी राखवानी अने हवे आरितना बद्धाश पानने कट करी लई हवे में या मोटा तपेलामा चार्थी पांच कप चेटलू पाणी एट करी ने तेने सारीत गरम करी लिदेलू छे तो पाणी आरितना गरम थाई जाए एटले तेमा एक चम चेटलू मीठू एट करी ने तेने सारीत मिक्स करी लई तो पाणी मा थोड़ू मिठू एड करवा थी ते पालक ना पाणने एकदम चोखा करी देच अवे में यहां बदधाच पाणने कट करीली देला चे तेने पाणी मा एड करी देच अने हवे मीडियम टू हाई गेस नी फ्लेम पर पालक ना पाणने फक्त बेथी त्रौन अने तरत अज तेनी उपर ठंडू पाणी आर इतना एड करी देए जैसी तेनी कुकिंग प्रोसेस टौप थाई जाए तो गरम पाणी मा अपड़े पालक ना पाणने फक्त त्रौन मिनिट माटेच बोयल करवाना चे पालक ना पानने बोयल करवानी आ प्रोसेस ने ब्लां अने तरौन मिनिट माटेच बोयल करवानी प्रोसेस एकदम सराड छे अने त्रौन मिनिट माँ पालक ना पान सोफ्ट तो थाई जाए छे पन तेनो ग्रीन कलर पन साक मा जड़वाय रहे छे तो हवे भाजी ना शाक ने क्रीमी टेक्षर आपवा माटे एक पेस्ट बनावी लेई तो मैं यहां बे मोटी चमचेतला सेकेला सिंक्धाणा लेदेला छे तो मैं सिंक्धाणाने रोस्ट करीने तेनो फोत्राणों भाग काढ़ी लेदेलाछे साथे बे मोटी चमचेटला सफे तल ली देला छे तो मैं सिंगदाना अने तलनू माप सरखुरा केलू छे साथे एक मोटी चमचेटलो चणानो लोटली देलो छे अने वा बद्धी जवस्तु एकदम सारीते ग्राइंट थे जाए तेना माटे वनफोर्थ का अपचेटलू पाणे याट करी देया अने बद्धी जवस्तु ने ग्राइंट करी लेगे तो बद्धी जवस्तु ग्राइंट थे ने आपड़ी आरीतनी क्रीमी पेस्ट सयार थे गेछ तो शाक माटे आपने क्रीमी पेस्ट सेयार थेगे छे आपने सिंग्दाना दाड़ियानी दाड अने चणाना लोट साथे बना वेली छे थाबा माझे आरे शाक नी ग्रेवी ने क्रीमी टेक्षर आपवानी होई त्यारे तेमा चणाना लोट नो उप्योग करवा माँ छे एक पिंचेटली हींग एड़ करी देए साथे मिया या त्रोण मोटी चमची अने अंदाजेत पंदर्थी सोड नंग जेटली लसन नी कडिने जीनी सुधारीली देली छे तेने एड़ करीने लसन सेज गोल्डन ब्राउन थाए त्यां सुधितेने साथ्रील लईया तो बाजीना शाक मा लसन नू प्रमाण थोड़ू चडिया आतु होए तो खानी खुब बज मजे आवे छे तो लगबग त्रोण मिनिट जेव थाए गियो छे अने लसन सारेते सतलेने उपरती थोड़ू कुल्डन ब्राउन थाए गियो छे तो अवे मिया या अड़धा कप जेटली जीनी सुधारेली डुंगडी लिदेली छे तेने एड करीने डुंगडी सेज ट्रांस्परेंट थाए त्यां सुधितेने साथ्रील लईया तो लगबाग बेथी त्राउन मिनेट जेऊ थाए गियो छे अने आपडी डुंगडी एकदम सारेते सतले गया छे तो हवे मिया या एक मोटी चमचेटली लीला मर्चानी पेस्ट ली देली छे साथे एक चमचेटली आदूनी पेस्ट आड करीने आदू मर्चाने सारेते साथडी लईया तो अबड़ा आदू मर्चा सारेते सतले गया छे हवे मसाला याट करता पहला गेसनी फिलम एकदम लोग करी देया अने मसाला मा अरदी चमचेटलो हर्दर पाउडर एक चमचे लाल मच्चू पाउडर एक चमचेलो धाला जीरू पाउडर अने अर्धी चमचेलो गरम मसाला पाउडर आट करी देया अने मसाला बड़े नहीं तेना माटे वन फूर्थ का अपजेटलू पाणी आट करी देया अने मसालाने तेल माँ सार हीते साथडी लईया तो शाक बनावती वक्ते मसाला नार इतना तेल मा सातडवा थी शाक नो स्वाद अने कलर एक दम धाबा स्टाइल आवे छे तो लगबग 2 मिनिट माज आपना मसाला एक दम सारी ते सत्राइने तेनी साइड्स माथी तेल छुटू पड़ी गियुँछ तो हवे मिया या अडधा गबजे ली टामेटो प्यूरे ली देली छे शाथ आपनी टामेटो प्यूरे फटा फट कूक थाई जाए तेना माटे स्वाद प्रणे मीठो आड़ करी देये आने तेने सार रिते साथ डिलेए तो हवे दयार करेली क्रीमी पेस्ट ने एड करी देये आने तेने सार रिते साथ डिलेए तो आप पेस्ट ने बनावमाटे आपने चणाना लोटनो उप्योग करेलो छे एले तेने थोडी वार्थता धलावत रहवानू छे आने सार रिते साथ डिलेवानी छे जेती चणाना लोटनो काचो स्वादवयो जाए तो लगबग 2 मिनिट जहु थाई कियो जए अन्य अपड़ी क्रीमी पेस्ट एकदम सारी ते सतलाईने तेनी साइट्स माथी तेल छूट्टू पड़ी गियो जए तवे आसमे अपड़ा पालक ना पान ने ग्रेवी माँ एट करी देए आने तेने ग्रेवी साथे सारी ते मिक्स करी लए तवड़ा पालक ना पान ग्रेवी साथे सारी ते मिक्स थेग्या चे हवे रस्वो करवा माटे एक कब जटलू गरम पाणी आट करी देए आने तेने सार इते मिक्स करी लए, तो शाक नी ग्रेवी मा ठंडा पाणी नी जग्या गरम पाणी एट करवा थी, ते शाक नी कुकिंग प्रोसेस चालू राखे चे, तेना ती मसाला नो कलर औने स्वाद एकदम सरस छड़वाई रहे चे, तो शाक नी ग्रेवी मा पालक सार अब ग्रेवी साथे पालाक ने पान ने 5-7 मिनिट माटे कूक करी लई ज़ेदे 100% कूक थाई जाए अने ग्रेवी नी फ्लेवर ने एब्जॉब करी लिए तो लगबग 5-7 मिनिट जो उठाई ग्यूचे अने भाजी ग्रेवी ने एब्जॉब करी ने अपरू शाक तयार थे साथे शाकनी साइड्स माधी थेल पंट छुट्टू पड़ी ग्यूचे तो वे शाकने साव करता पहला तेनी उपर एक स्पेशल तड़को करी लई तो तड़का पैंड माँ एक मोटी चमचेलू घी एट करी देए तो घी साथे शाकनो तड़को एकदम सरस लागे छे हाव तेमा एक चमचेटला सफित तल एट करी देए तो तल एट करवा ठोटली ओप्शनल छे तबड़ा तल सारीते सत्राई गया चे अवे गर्मा गर्म तड़काने लई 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 अने शाक उपर एट करता पहला तेनी उपर अड़दी चमचेटलू कश्मीरी लाल मर्चु तल एट करी देए अने तड़काने भाजी साथे सारीते मिक्स करी लई तो पालक नी भाजी नूँ शाक बनावती वकते आरीतना उपर थी थोड़ो तड़को एट करवा थी भाजी नूँ शाक एकदम टेस्टी बने चे तबड़ शाक तयार थेग्यों छे तो गेसनी फ्ले शाक एकदम धाबा स्टाइल तयार थे उचे तो यह गर्मा गरम शाक ने शाक करी लाइए तो रोटला के परोटा साथे खानी मज़ा है ते हुँ अपड़ू एक दम टेस्टी पालक नी भाजी नूँ शाक तयार थे गियुँछे तामें पालक नी भाजी नूँ शाक तो घणी वार बन आई हुँछे पड़ एक वार आर इते तेने चोकस्ती ट्राइ कर जो जो तमने मारी आजनी रेसिपी गमी होए तो मने कमेंट सेक्षिन में जरूर ठीके जो साथे मारा वीडियो ने लाइक और फ्रेंड्स और फेमेली मां शेयर कर जो और मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानू ना बूल सो तो फरी मड़ी एक नवी रेसिपी साथ